इन दौर में बोरे में बंद लाश मिलने से संसनी फैल गई है बतादे सूशना के बाद पुलिस मौके पर पहुँची है पुलिस के मताबिक यवग की हत्या के बाद उसकी लाश को बोरे में बंद करके यहां फेका गया है मुरतक के पास से कोई पहचान पत्र नहीं मिला है फिलाल पुलिस पूरे मामली की जांच में जुटी हुई है इन दौर के एरोडरो मिलाका पुलिस को स्थान ये लोगों ने सूचना देकर बोरे के बारे में जानकारी दी मौके पर पहुची पुलिस ने जब बोरा खुल कर देखा तो उसमें 41 वर्षे व्यक्ति का शव मिला शव से काफी बद्बू आ रही थी शव के हाथ पैर बंदे हुए थे पुलिस ने शव को पोस्ट मॉटम के लिए एस्पिताल पहुचा दिया है फिलाल मुरतक की शिनाकत नहीं हो सकी है इधर पुलिस का कहना है कि मुरतक के शरीर पर चूटके निशान मिले हैं जिसके बाद हत्या की घटना से इंकार नहीं किया जा सकता है पुलिस के मताबिक शक्ष की हत्या कहीं और की गई है और उसके बाद शब को यहां लाकर ठिकाने लगा दिया गया है फिलाल पुलिस पूरे इलाके में लगे CCTV कैमरों के आधार पर जाच में जुटी हुई है पर इसमें एक सफेद प्लास्टिक के बोरे में एक अग्याद विक्ति जिसके उम्र करीब 45 साल की है उसके हाथ पर बंदे हुए थे अब सनाक्त कि नहीं हो पाई है जो हमारी टीम है वो चारो कर पर संपर करके अग्याद पिट के बारे में पता साजी करने के प्रहाँ